हेलो नमस्कार किसान साथियों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो किसान साथियों, आज के नए video में आप लोगों का स्वागत है। इस वाले video में मैं आप लोगों को syngenta कंपनी के ampligo insecticide के बारे में बताने जा रहा हूं, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रभावी कीटनाशक है और काफ़ी लोकप्रिय भी है किसानों के बीच में। तो चलिए इसके बारे में हम लोग पूरे डिटेल के साथ जान लेते हैं, कौन-कौन से फसलों में स्प्रे कर सकते हैं, कौन-कौन से कीड़ों को ख़त्म करता है और इसका प्राइस कितना है, डोज कितना लेना है, साथ ही इसका टेक्निकल नाम क्या है और इसका क्या-क्या खासियत है, सब कुछ आप लोगों को आज मैं डिटेल से बताने वाला हूं। तो video को कर दीजिएगा लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके टेक्निकल कंटेंट की कि इसमें कौन सा टेक्निकल पाया जाता है। तो किसान साथियों, आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं, इसमें chlorantraniliprole टेन प्रतिशत प्लस lambda cyhalothrin five percent जैसी फॉर्म में आता है, यानी कि जियोन कैप्सूल के रूप में यह आता है। और यह एक कॉन्टैक्ट और systemicinsecticide है जो पौधे की सिस्टम में फैलकर कीट को मार गिराता है तथा कीट के कांटेक्ट में आते ही कीट को मार गिराता है। कीट के नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, जिससे कीट की मौत हो जाती है। अब किसान साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं कि यह कौन-कौन से कीड़ों को और इल्लियों को कंट्रोल कर लेता है। तो आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं, तरह-तरह के कीड़ों और इल्लियों को मैं दिखा दिया हूं, जिसमें मुख्य रूप से आप लोगों को बोलूं तो bollworm, stem borer, fruit borer, तना छेदक, फल भेदक, पत्ता लपेटक, Caterpillar, चितकबरी इल्ली, तंबाकू इल्ली और छोटी बड़ी सभी प्रकार की इल्लियों को कंट्रोल कर लेता है। Thrips, एफिड, जसिड, माहू और माइट्स को कंट्रोल करता है। कहें तो यह इल्ली और रस चूसक कीट दोनों को कंट्रोल कर लेता है। आपको अन्य कीटनाशक दवाई की ज़रूरत कम पड़ती है, यह अकेला ही दोनों कीटों को कंट्रोल कर लेता है, यानी कि दोनों प्रकार के कीटों को कंट्रोल कर लेता है, रस चूसक कीट चाहे हो चाहे इल्ली हो। और यदि रिजल्ट टाइम की बात करें तो इसका रिजल्ट आप लोगों को पंद्रह से बीस दिनों तक अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर आप लोगों का तापमान पैंतीस डिग्री सेल्सियस से अधिक है तो इसका रिजल्ट थोड़ा कम आता है। इसको आप लोग टॉनिक, फफूंदनाशक, एनपीके या किसी भी प्रकार के कीटनाशक के साथ मिलाकर दे सकते हैं पौधों में। हाँ तो किसान साथियों, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि यह कौन-कौन से फसलों के लिए बना हुआ है, कौन-कौन से फसलों में हम लोग इसका स्प्रे कर सकते हैं। वैसे तो इसको हम लोग सभी प्रकार के सब्जी वर्गीय फसलों में स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन कुछ मुख्य फसलें हैं जिसमें आप लोगों को इसका बेस्ट रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा, जिसमें मुख्य रूप से कपास, धान, चना, मक्का, गन्ना, अरहर, सोयाबीन, टमाटर, मूंग, उड़द, बरबट्टी, बैगन, पत्ता गोभी, मिर्च, मटर और अन्य सभी प्रकार की सब्जी वर्गियों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब किसान साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो इसका जो 80 एमएल का पैक आता है वो आप लोगों को 600 से 700 रुपये में आसानी से लोकल मार्केट में मिल जाएगा। अगर ऑनलाइन ख़रीदेंगे तो थोड़ा सा सस्ता मिल सकता है। हाँ तो किसान साथियों, अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके डोज की कि फसलों में इसका हम लोगों को कितना स्प्रे करना चाहिए, कितना एमएल लेना चाहिए। तो 15 लीटर में आप लोगों को बोलूँ तो 15 लीटर में आप लोगों को 8 से 10 एमएल लेना चाहिए और 25 लीटर पानी में आप लोगों को 14 से लेकर 15 एमएल स्प्रे करना चाहिए। और एक एकड़ में आप लोगों को बता दूँ तो 80 एमएल लेना चाहिए, 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करना चाहिए। अब किसान साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं कि इसका प्रयोग फसलों में कब करना चाहिए। तो इसको आप लोग जब शुरुआती दौर पे जब कीट आने लगते हैं फसलों में, तब आप लोग स्प्रे करिएगा। प्रिवेंटिव रूप से भी कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा कीट हो जाएगा तब तो आप लोगों को करना ही चाहिए, लेकिन फ्लावरिंग के स्टेज पे आप लोगों को स्प्रे करने से बचना चाहिए, फूल फल झड़ सकते हैं। तो किसान साथियों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और बुरा लगा होगा तो डिसलाइक कर दीजिएगा। दोनों केस में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो लेकर आते रहता हूं और बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूं। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा छोटे बच्चे की खुशी के लिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए बाय बाय, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।